कोई कश्मीरी अतंकवादी नहीं है जो है वो आपके बेजे हुए अतंकवादी आईयसाई के याद रखना आप कहते चलाएंगे आप कहते ड्रोन बेजेंगे आप कहते गोलिया चलाएंगे आईयसा आईकी आथी की ताथी ठोकेंगे एक चलाओगे तो ठोकेंगे रोल ठोके सवाल पूछ रही हूँ कि बॉकलाए इम्रान तो दिया ड्रोन अटाक का फर्मान सवाल आज महाभारत में ये कि कश्मीर को फिर से अंतराश्य मुद्धा बनाना चाहता है पाकिस्तान और सवाल ये कि क्या उरी और पुल्वामा का जवाब भूल गया है पाकिस्तान मेरे साथ आज जो महमान जड़ रहे है महाभारत में मेरे साथ जड़ रहे है और आप हमें बताएंगे और हमारे यहां पर कश्मीर की शांती चीख जीख कर बोल रही है देख रहे हो ना चीमा साथ जवानों की शहाते नहीं है इन अतंकवादी जो पाकिस्तान से बेचते हैं गुंडे रोज ठोकते रोज डेली डेली गोली चलती है और देख लिया तीन सो ततर दार दारा का कोई कश्मीरी अतंकवादी नहीं है जो है वो आपके बेजे हुए अतंकवादी आईयसाई के याद रखना आप कहते चलाएंगे आप कहते ड्रोन बेजेंगे आप कहते गोलिया चलाएंगे आईयसा, आईकि याथी की ताँछी ठोकेंगे रोज ठोकेंगे इनको आओ पेजो इनको जा रोज नको बेबर बक्रियों की तरह मारेगे चांदि नी करेंगे इनके शरीर बस करो अरे हिंदु दादी चाती पे खाता है ता गोली मार नी सकतें पीठ पे गोली मारते हैं सर पीड पर गोली मारत के ते आप पडू के सहारे हो गए पीड़े लेommtनें लेकि रेग॑ थिने पर मांगो के लिए आगे फिनने माध्र भूमी के लिए आगे भी खाये अगे पर खाऊँगा जवान पर बात में चलाव मैंच चलने मझाने बड़े हटो क्या रिज करता हूं मैं आता हूं बॉडर पे चीवा साथ चीवा साथ आपको उनके हेलपोन से दिक्कत है या दिक्कत ये है कि वो हिंदुस्तान के जाबाज है और आपको वो हजब नहीं होता बात कर रहे है शी मा साथ या बैटके स्पैस पर जा रहे है बढ़ा आया साइज देखी आपके गुंडे देखे बड़े पड़े ठोक टे बञ़े थो चीवा यही तबाओ नहीं सफाई है आपकी इससे आगे नहीं से आगए नहीं है दूसरी जो सबसे बड़ी वज़े थी वो ये थी कि रक्षा मंत्राल में बैठे हुए बहुत से स्यासादान वो पैसे कमाना चाते हैं इन दिनों में वो क्या करना चाहते हैं कि इस तरह की टेकनोलोजी जो के इसराइल और जो के इसराइल को अमेरिका जबास वहां से खरीज करना रहा है कोई चीज तो साफ साफ कर लिया करिये राजा फैजल साफ कोई चीज तो खुल कर कीजिए या वो मादा नहीं है इसको भी हिंदु बनाने की कोशिश कर रहे है एक सिकंड एक सिकंड बिटा साफ आपको यह पता है कि नहीं पता है इनके इनके अधिकारी जाते हैं इसराइल में चुपकर मुलाकात करते हैं क्योंकि कुई भी ऐसी चीज नहीं है जो आप खुल कर बाता रखते हुए कर सकते हैं कि नहीं यह लुका चुपशुपी वाली हरकते कंबंत होंगी आपकी इश्राइल के साथ जिसके लिए आप कहते हैं कि हम इन पा हमला कर दें यह आपका पबलिक स्तेंड है और आपका लुका चुपी वाला स्टैंड वो है कि इसराइल जाकर गुला कार्ट करते हैं क्योंकि आपको उनसे टेक्नालोजी चाहिए आपको उनसे डिफेंस स्पूर्पमेंट चाहिए हमने कभी किसी को मुशलमान नहीं बोला याद रखना बिट्टा साथ किसे समझा रहें इनके अपने देश में किस तरह से जल्म कर रखें इसलिए यह लहजा आपका बात करने का सर्दार मैं तुहां मैं राजा आपका बातकर है ऊए तूम इसल्मीन का तुम्हें यही बताता हमें तुम्हें पताता सर्दार कैसे बोला जाता है कताता मैं रहे खाले साहिए फैरा वाले राजा स्वेगर आपको तो आए जा पैसा देती आए जाज नहीं है उन्यादारी पाले हुए पाले ले खाले साहिए पुड़ा नहीं है क्योंकि उन्होंने देश के लिए गोली खाई है एक मिनिट मैं आपको बलकुल क्लियर बता दू मैं आपको क्लियर बता दू जिस व्यक्ति ने देश के लिए गोली खाई हो वो व्यक्ति गुसे से लाल ही होगा इस तरह की बाचा सुनकर राजा फैजल इस तरह से उंगली दि गिराते हैं एक प्रवक्ता है कि आप रजा आज अता है बिचारा से वह आके बोलना शुन कर देता है को नहीं चीज लेके आए यार बिटा साब आ प्ली प्लीफीज देखो मैं इनको एक बास तीन सो सत्र दारा के बारे में कलियर बता दू दिल्ली पीम हाउस में मीटिंग हुई मैबूबा मुफ्ती से लेके फार गुदॉला आल पॉलिटिकल पार्टी आई तीन सो सत्र दारा का मुददा नहीं उड़ा पाकिस्तान का मुफ्ती ने वहां कहा कि पाकिस्तान से बात होनी चाहिए पीम हाउस में बात नहीं हुई दूसरी बात कहते हैं फौज किस लिए बेजी है किस लिए रखी कश्मीर में फौज जो आप कुंडे बेजते हैं रोज अतंकवादी बेड़े पकरियों को ठोकेंगे रोज उसके लि बात करते हैं तो मिन्नी चेल सकते नागल साब यह आज का हिंदोस्ताना दो हजार इकिस का जिसका परदान मंतरी निरंदर मोधी जी है आपने ड्रॉन बेजे और बिक्ता साब उन्हें यह पता है अच्छी तरह से यही वज़ा है कि यह सीधा रास्ता लेना भूल चुके है इन्हें सिर्फ गली कूचों से रास्ते निकल कर दिखते हैं और इसी लिए यह पीछे से और ड्रोन वाली साजशों के जरिये चलते हैं यही इनकी यही इनकी असलियत है सिर्फ साजशे रची जा रही है